फाइनली salman khan ने चुप्पी तोड़ी है पलक तिवारी के लड़कियों के कपड़ों वाले बयान पर। जी हाँ, कि salman khan अपने सेट पर सभी लड़कियों को पूरे तरीके से कवर्ड रहने के लिए कहते हैं। तो चलिए बात करते हैं आखिरकार salman khan ने क्या कुछ कहा है इस बारे में, आखिरकार वो ऐसा क्यों कहते हैं। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो हाल ही में salman khan जब पहुंचे हैं aap ki adalat में, जहां पर आ, उन पर काफी सारे इल्जामात लगे हैं, जिनका उन्होंने आ, जो आ, इल्जाम लगे हैं दोस्तों उनका जवाब दिया है और उनको खारिज भी करवाया है। तो उनसे इस कपड़ों वाले स्टेटमेंट पर भी बात की गई। तो यहाँ पे salman khan का कहना था कि जब आप एक डिसेंट पिक्चर बनाते हो तो सब जाकर देखते हैं पूरे परिवार के साथ, कोई डबल जो है स्टैंडर्ड नहीं है। I think औरतों की जो बॉडीज हैं वो काफी ज्यादा प्रीशियस हैं, तो वो जितनी ढकी हुई होंगी मुझे लगता है कि बेटर है। जी हाँ, ये salman khan का यहाँ पे कहना है। आगे उन्होंने कहा है ये लड़कियों का चक्कर नहीं है, ये लड़कों का चक्कर है। जिस हिसाब से लड़के लड़कियों को देखते हैं, आपकी बहनें, आपकी बीवियों को, आपकी माओ को, वो मुझे अच्छा नहीं लगता है और मैं नहीं चाहता कि कोई उस उस चीज से गुजरे, मतलब गो थ्रू करे उस चीज से कि किसी के साथ कुछ गलत हो जाता है। तो कहीं ना कहीं salman khan जो है इस मामले में काफी ज्यादा प्रोटेक्टिव हैं। जो भी लड़कियां उनके आसपास रहती हैं वो उनको लेकर काफी प्रोटेक्टिव हैं। एंड पलक तिवारी ने ये भी क्लियर भी किया था दोस्तों कि salman khan का ये मतलब होता है कि क्योंकि सेट पर एक आधा नहीं, न जाने कितने लोग होते हैं जिनको हम नहीं जानते हैं, तो यहाँ पे कोई हादसा ना हो तो इसीलिए वो ऐसा कहते हैं। और salman khan ने बहुत ही क्लियर कर दिया है कि लड़कियों का चक्कर नहीं है, प्रॉब्लम लड़कियों की नहीं है और कपड़ों की नहीं है, प्रॉब्लम ये लड़कों की है। तो दोस्तों आप सभी को क्या है कहना इस बारे में कमेंट्स में जरूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।